नमस्कार दोस्तों, एंटरटेनमेंट के सेगमेंट में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे बिग बॉस के घर के अंदर होने वाली उन खबरों के बारे में जिसे आपने टीवी पर नहीं देखा होगा। तो चलिए बात करते हैं कल रात के एपिसोड की।
जी हां दोस्तों, बिग बॉस सीजन 12 के 11वें दिन अब घर वाले अलग अलग टीम में टास्क के लिए डिवाइड हो गए हैं। अब तो दीपिका कक्कड़ और नेहा शो में लंबा सफ़र तय करने के लिए प्लानिंग भी कर रही है। दीपिका और नेहा जरा संभल के, कहीं ये प्लानिंग आप दोनों पर ही भारी ना पड़ जाए। वहीं कल के शो में बारी थी अब सिंगल्स के समुद्री लुटेरे बनने की, जिसके लिए सिंगल्स इंतज़ार कर रहे होते हैं। हाँ भाई, सिंगल्स इसका इंतज़ार तो करेंगे ही, क्योंकि कल जोड़ियों ने समुद्री लुटेरे बनकर सिंगल्स को इतना टॉर्चर जो किया, तो भला सिंगल्स कैसे उनसे बदला लिए बिना रह सकते थे। और ऐसा हुआ भी, सिंगल्स ने जोड़ियों को बता दिया कि टॉर्चर किस चिड़िया का नाम है। घर वालों को हम भी हैं जोश में गाने से जगाया जाता है। अब सिंगल्स जोड़ियों से कल का बदला लेने के लिए पूरी तरह तैयार होते हैं। वहीं बिहारी बाबू दीपक अलमारी में कुछ छुपा रहे होते हैं, जिसे Karanveer देख लेते हैं और समझ जाते हैं कि दीपक क्यों अलमारी में कुछ छुपा रहे हैं। दीपक, आप लोग कुछ भी कर लो, सिंगल्स तो आप जोड़ियों को पूरा मज़ा चखाने के मूड में हैं। वहीं जब टास्क शुरू होता है तो सोमी जोड़ियों की ओर से कैदी बनती है। Karanveer और दीपिका सोमी को टॉर्चर करना स्टार्ट करते हैं। दोनों मिलकर सोमी को टास्क के दौरान इतना टॉर्चर करते हैं कि सोमी उनके आगे हार मान लेती है। वहीं इस बीच सिंगल्स की टीम का सामान बर्बाद करती है। इससे दोनों ही टीमों में ज़बरदस्त लड़ाई हो जाती है। अरे घर वालों, ज़रा संभल के, दोस्ती में इतनी कुश्ती भी ठीक नहीं है। इसके बाद कैदी बनती है खूबसूरत जसलीन, लेकिन जसलीन खूबसूरती यहाँ कोई काम नहीं आती और जोड़ियों की टॉर्चर के सामने जसलीन भी अपने घुटने टेक देती है और सोने की रिंग जोड़ियों को दे देती है। कोई बात नहीं जसलीन, आपने भी तो जोड़ियों की टीम पर टास्क के दौरान बड़े जुल्म ढाए थे, याद तो होगा ही आपको। इस दौरान जोड़ियों की टीम दीपिका को खूब बुरा भला कहती है, जिससे दीपिका रो पड़ती है। वहीं शिवाशीष जब टास्क परफॉर्म करने के लिए आते हैं तो Karanveer के हाथ से उन्हें चोट लग जाती है, जिससे उन दोनों के बीच बहस हो जाती है। इसी बीच टास्क की संचालिका कृति वहां आकर शिवाशीष को विजेता घोषित करती है। वाह भाई शिवाशीष, आपने तो कमाल कर दिया, बचा ली आपने अपनी टीम की लाज। इसके बाद उर्वशी को भी सिंगल्स की टीम टास्क में टॉर्चर करती है, लेकिन थोड़ा कम। वहीं उर्वशी भी अपना रिंग सिंगल्स को नहीं देती, जिससे दोनों ही टीमों का स्कोर बराबर हो जाता है। यानी बात तो वही हुई, न तुम जीते सनम न हम हारे। इसके बाद बिग बॉस समय के आधार पर सिंगल्स की टीम को विनर घोषित करते हैं। तो वहीं अब सिंगल्स की टीम अब घर का कप्तान किसे बनाया जाए, इस बात की चर्चा में लग जाती है।
हाँ, चर्चा करने में कोई खर्चा भी नहीं है, तो क्यों ना करें चर्चा। वहीं अनूप जी जसलीन से कहते हैं कि उनसे सभी को दिक्कत होती है क्योंकि वो बहुत खूबसूरत हैं और वो जसलीन को एक शेर सुनाते हुए भी नजर आते हैं। क्या बात है अनूप जी, आप तो जसलीन के प्यार में शायर बन गए। वहीं सृष्टि के सामने दीपिका रो पड़ती है और कहती है कि सब उसे ही टारगेट कर रहे हैं। वहीं सृष्टि इस पर कहती है कि वो celebrities हैं, इसी कारण से सब उन्हें ही टारगेट कर रहे हैं। अरे दीपिका, अब आप बिग बॉस के घर में जो हैं, यहाँ एक दूसरे को तो टारगेट किया ही जाता है, ये कोई नई बात नहीं है। तो दोस्तों ये सब तो चलता ही रहेगा, लेकिन इतना तो ज़रूर है कि शो अब काफ़ी मज़ेदार होता जा रहा है, जो सभी चाहते हैं।
देखा आपने बिग बॉस के घर के अंदर कितना इमोशन है और कितना ड्रामा है, इसीलिए तो इसका नाम है बिग बॉस मेरे यार। तो दोस्तों बिग बॉस की ऐसी ही खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही दिए गए नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए ताकि आप भी रह सकें बिग बॉस की ऐसी ही खबरों से अपडेट।